मॉम फिल्म में रीवा अरोड़ा ने उनकी बेटी का किरदार निभाया था। रीवा अरोड़ा से ABP News ने बात की।
सुपरस्टार अभिनेत्री श्रीदेवी नहीं रही। श्रीदेवी की आखिरी रिलीज होने वाली फिल्म थी मॉम। उस फिल्म में उनकी दो बेटियाँ थी। जो उनकी छोटी बेटी थी उसका किरदार निभाया था रीवा अरोरा ने। रीवा अरोरा एक चाइल्ड एक्ट्रेस हैं। जिस तरह से श्रीदेवी ने महज चार साल की उम्र में अपने चाइल्ड एक्टिंग का हुनर दिखाया था, उसी तरह से रीवा भी चाइल्ड एक्ट्रेस हैं और मॉम जो कि श्रीदेवी की आखिरी प्रदर्शित होने वाली फिल्म थी, उसमें श्रीदेवी की बेटी बनी थी। रीवा बेटा आपने आज न्यूज़ देखा या कैसे अब पता चला श्रीदेवी आंटी जी नहीं रही?
आज मैंने न्यूज़ देखा तो मुझे पता चला कि वो उनकी दुबई में डेथ हो गई तो मैं बहुत सैड थी। मैं उनकी सारी फ़ोटोज़ देख रही थी मेरे साथ। मेरे को बहुत दुख हुआ था।
ओके कब उठे आप, कब पता चला आपको कि ऐसा हो गया, किसने बताया आपको?
ज, नानी कह रही थी चलो आज न्यूज़ में कुछ देखते हैं। जैसे ही न्यूज़ चलाई तो पता चला कि उनकी डेथ हो गई है।
ओके रीवा बेटा आपने आ, काम किया है श्रीदेवी आंटी के साथ में, आ, बताइए कैसा था शेड्यूल, कैसे आप मिले? पहली बार जब आपने मुलाकात की तो क्या कहा उन्होंने, क्या बातचीत हुई थी?
फर्स्ट टाइम जब हमने मीटिंग की थी तो उन्होंने कहा था जैसे आप नेचुरल हो आप बिल्कुल वैसे ही एक्टिंग करना, आप समझना कि मैं आपकी मॉम हूँ। इसलिए मैं उनको श्रीदेवी मॉम बुलाती थी और वो मुझे बहुत ही ज़्यादा प्यार करती थी। और जब हम मॉम मूवी के शूट के लिए जॉर्जिया गए थे तो उन्होंने पूरे सेवन आवर्स मुझे अपने साथ रखा, मेरे को टॉयज़ दिलाए। मेरे को पता भी नहीं था कि मेरी मम्मी कहाँ है, बट she was like कोई बात नहीं, आप मेरे साथ ही रहो।
ओके, जब आप उनके साथ शूट करती थी तो वो आपको कैसे ट्रीट करती थी, आपको आ, खाने के लिए क्या देती थी या किस तरह से आपको ट्रीट करती थी?
वो मेरे को अपनी रियल डॉटर की तरह ट्रीट करती थी। जब भी उनका लंच होता था वो मुझे अपने साथ बुला लेती थी, तब हम साथ में बैठ के खाना खाते थे। हमें उनके साथ बहुत ही मज़ा आता था और वो मुझे बहुत ही प्यार करती थी।
अच्छा, ये फिल्म में आपने आ, उनकी डॉटर का रोल किया था, आप उनकी छोटी बेटी बनी थी, तो एज ए डॉटर आपको वो क्या समझाती थी, क्या सिखाती थी?
वो मुझे कुछ नहीं समझाती थी, बस वो यही चीज़ कहती थी कि आप बस मुझे अपनी मॉम समझो और जैसे आप नेचुरल हो वैसे ही रहो।
ओके, तो ये जो फिल्म थी मॉम की, इसकी शूटिंग मुंबई में हुई थी पंद्रह सोलह दिन आपके साथ और फिर कुछ जॉर्जिया में हुई थी। जॉर्जिया में किस तरह से वो ट्रीट करती थी आपको और आपके साथ में कैसे क्या बातचीत करती थी?
जब हम जॉर्जिया में गए थे उनको बहुत डर लग रहा था क्योंकि वहाँ पे बहुत ही ठंड थी, तो मुझे बाहर निकलने नहीं दे रही थी। कह रही थी कि आइस से आपको कोल्ड एंड कफ हो जाएगा। तो मैं एक दिन शूट देखने गई तो बस फिफ्टीन मिनट्स बाहर आई, उन्होंने बोला अब अब आपको वापस जाना चाहिए because वहाँ पे स्नोफॉल स्टार्ट होने वाली थी।
ओके, और जॉर्जिया में बेटा एक इंसिडेंट हुआ था जिसमें आपको कुछ चोट लग गई थी, तो कुछ घटना हुआ था, क्या हुआ था?
जॉर्जिया में?
कुछ आपको माइक लग गया था, कुछ हुआ था?
हाँ, वो एक्चुअली माइक दादा जो थे उन्होंने यहाँ पे मेरे माइक लगा दिया था स्किन पर, तो I was itching there, तो उन्होंने बोला क्या हुआ, I said कि मेरे को माइक हर्ट हो रहा है, तो उन्होंने बोला अच्छा, तो उन्होंने उनको उनको डांटा और फिर उन्होंने माइक उतार के कपड़े पे लगा दिया।
ओके और जब ये शूटिंग होती थी तो आप लोग कौन कौन बैठता था, आप कहाँ बैठते थे और आप किस तरह से देखते थे श्रीदेवी मैम की एक्टिंग?
जैसे ही हमारा शॉट कंप्लीट होता था, डायरेक्टर सर की चेयर लगती थी, मेरी चेयर लगती थी, श्रीदेवी मैम की चेयर लगती थी और हम सब साथ में बैठते थे और शॉट देखते थे कि कैसा शॉट आ रहा है।
ओके और जब शूट होता था, आप जब शूट करके आती थी तो श्रीदेवी मैम आपके शॉट को देखकर, आपके एक्टिंग को देखकर क्या कहती थी?
आप बहुत अच्छी एक्टिंग कर रहे हो, आप बहुत नेचुरल कर रहे हो, आप बहुत ब्यूटीफुल एक्टिंग कर रहे हो। मैं कहती थी thank you श्रीदेवी मॉम।
ओके आप उन्हें मॉम बुलाती थी। और जब ये शूट हो गया तो फिर श्रीदेवी मैम आपसे कुछ कहती थी कि हम कब मिलेंगे और क्या करने वाले हैं साथ में?
उन्होंने कहा था नेक्स्ट टाइम हम प्रमोशन पे मिलेंगे।
ओके फिर प्रमोशन पे जब आप मुलाकात हुई तो वो क्या कहती थी?
हम सबसे आगे हम सभी बैठते थे, हम बहुत ही मज़े करते थे वहाँ पर।
ओके
और जब जैसे ही मूवी का प्रमोशन हुआ, सब सबको बहुत ही ज़्यादा रोना आया था मूवी के लिए, because step mother है तो, but I am her real daughter ना in the movie, that's why.
जी। हम्म hmm Okay तो आपने तो मूवी में रियल डॉटर का रोल प्ले किया और आपको बेटी की तरह वो मानती भी हैं। बेटा आज वो हमारे बीच में नहीं है, तो आप उनको कैसे याद करते हो और कुछ कहना चाहोगे उनके लिए?
मैं उनके लिए एक गाना डेडिकेट डेडिकेट
प्लीज़ श्योर बोलिए।
ओ सोना तेरे लिए दुआओं में चलते दिए, ओ सोना तेरे लिए दुआओं में चलते दिए।
बहुत बहुत शुक्रिया बेटा। रीवा अरोरा चाइल्ड एक्ट्रेस, जिन्होंने श्रीदेवी की आखिरी मूवी में काम किया था और कहीं ना कहीं इस बच्ची के लिए भी ये यादगार पल है और बहुत ही इमोशनल पल भी है, क्योंकि जब जब अब याद होगा कि श्रीदेवी जी नहीं रही और उनकी आखिरी फिल्म मॉम थी, उसमें इस बच्ची ने आ, आ, रोल निभाया था। थोड़ी दुखी है, सैड है। बेटा दुखी ना हो, अभी जो चला गया चला गया, आपकी मेमोरीज होंगी, आप रो मत, है ना, आप ब्रेव बनो, आपको उन्होंने ब्लेसिंग्स दी हैं अपनी एक्टिंग से, है ना।
I miss you Sridevi mom.
रोते नहीं बेटा। रीवा जो कि एक बेटी के तरह ही रही हैं श्रीदेवी के लिए, और ये पल बच्ची के लिए भी बहुत भावुक पल है, क्योंकि सुबह से उठकर जब tv में श्रीदेवी की तस्वीरें देख रही हैं तो उसे वो हल पर याद आ रहा है जब साथ में शूट किया था। लेकिन अफसोस श्रीदेवी भी हमारे बीच नहीं रही, लेकिन उनकी यादें, उनकी अदाकारी, उनकी कलाकारी, उनकी खूबसूरत तस्वीरें वो सदा हमारे बीच अमर रहेंगी। कैमरामैन अनिल सांगरे के साथ मृत्युंजय सिंह, ABP News, मुंबई।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।